4 मार्च 2024 राजस्थान के एक छोटे से गांव में पुलिस वालों को एक कॉल आती है। वो व्यक्ति पुलिस वालों को कॉल करके कहता है, उसने जगह का नाम बताया और कहा कि इस जगह पर एक औरत की नग्न अवस्था में और बहुत ही बुरे तरीके से डेड बॉडी पड़ी हुई है, आप लोग तुरंत यहां पर आए और इस बॉडी को लेकर जाएं और क्या है इसका आप पता लगाएं। पुलिस वाले तुरंत वहां पर पहुंचे। वहां पर पहुंचने के बाद पुलिस वाले अभी उसको चेक ही कर रहे थे, इतने में उस औरत के प्राण निकल चुके थे। जी हां, वो इस दुनिया को छोड़कर जा चुकी थी और पुलिस वाले तुरंत इस बॉडी को पहले तो हॉस्पिटल लेकर गए कि देखा जाए कि क्या सच में ये मर चुकी है या फिर ट्रीटमेंट से ये जिंदा हो सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। पुलिस वालों ने इसका पता लगाया कि ये कहां रहती है, ये लड़की कौन है। पुलिस वालों ने जब ये पता लगाया तो इसके ससुराल में कॉल किया कि ऐसे ऐसे आपकी बहू की हमें डेड बॉडी मिली है, उसकी मौत हो चुकी है, आप लोग इसे तुरंत यहां से लेकर जाएं। लेकिन उसके ससुराल वालों का जवाब सुनकर आप लोग भी हैरान रह जाएंगे। उसके ससुराल वालों ने कहा, नहीं जी, हमें हमारा इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन हाँ ये हमारी बहू जरूर है, लेकिन हमारा इससे कोई ताल्लुकात नहीं है, आप इसका अपने आप ही देख लीजिए कि आपने क्या करना है। और पुलिस वालों को जब यह जवाब मिला वो एकदम हैरान कि ससुराल वाले ये क्यों बोल रहे हैं। तो पुलिस वालों ने तुरंत उसके परिवार वालों का पता लगाया, उसके परिवार वालों का नंबर लिया और उन्हें कॉल लगाई। उसकी माता-पिता से पुलिस वालों की बात हुई। पुलिस वालों ने बताया कि ऐसे ऐसे आपकी बेटी की डेड बॉडी मिली है। लेकिन यहां पर उसके माता-पिता ने क्या कहा, यही कि हमारा हमारी बेटी से कोई लेना देना नहीं है, वो हमारे लिए मर चुकी है या वो अब सच में मर चुकी है क्या है, वो हमारे लिए बहुत पहले ही मर चुकी थी, हमारे उससे अब कोई ताल्लुकात नहीं है, कोई बातचीत नहीं है, उसका आप लोगों ने क्या करना है वो आप ही देखिए। यहां दोनों तरफों से यह जवाब मिल चुका था, ससुराल वालों की तरफ से भी और माता-पिता की तरफ से भी। अब पुलिस वालों के दिमाग ठनकने लगा था कि आखिरकार यह माजरा क्या है, क्यों ससुराल वाले भी मना कर गए कि हमारे इससे कोई रिश्ता नहीं है और परिवार वाले भी मना कर गए कि इसका इसके माता-पिता से भी कोई रिश्ता नहीं है। आखिरकार यह सब ठीक है, चलो उन्होंने जवाब दिया, लेकिन इसका कारण क्या है, क्यों आखिरकार क्यों पुलिस वालों को इन लोगों ने साफ-साफ इनकार कर दिया था। पुलिस वाले या अपनी इन्वेस्टिगेशन करने में जुट चुके थे कि आखिरकार इसके, इसका पूरा माजरा क्या है, यह हमें पता लगाना बहुत जरूरी है। और जब आप लोगों को इस स्टोरी के बारे में पता चलेगा, पूरी स्टोरी ये क्या है, आप लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आप इसी औरत को शायद भर भर कर गालियां देंगे जिसकी अभी डेड बॉडी मिली थी। तो आखिरकार क्या थी पूरी ये स्टोरी, चलिए जानते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक night files podcast चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही horror, murder mysteries, extra marital affairs, murders, ये ऐसी बहुत सारी stories आप लोगों को इस चैनल पर सुनने को मिलती हैं। तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कमेंट में पिक मी लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए आज की इस स्टोरी को शुरू करते हैं।
सच में आज की स्टोरी आप लोगों को हिलाकर रख देगी। और जो पुलिस वालों को वो देवी bai की डेड बॉडी मिली थी, पुलिस वालों ने पहले तो बहत्तर घंटे इंतजार किया, क्योंकि ये प्रोसीजर है, अगर बहत्तर घंटों तक कोई भी डेड बॉडी के परिवार वाले अगर वो डेड बॉडी लेने नहीं आते तो वो एक लावारिसों की तरह उस डेड बॉडी को जला देते हैं, वो अपना काम कर देते हैं। इसके साथ भी ऐसा ही हुआ, बहत्तर घंटों तक पुलिस वालों ने इंतजार किया, कोई भी इस डेड बॉडी को लेने नहीं आया था, तो फिर पुलिस वालों ने इस बॉडी को लावारिसों की तरह ही इसे भी जला दिया। अब यहां ये क्या है, ये लड़की कहां की थी? राजस्थान के खद्दू कोपड़िया नाम की एक जगह पर इस लड़की की शादी हुई थी और इसके दो बच्चे थे, एक लड़का और एक लड़की। लेकिन हमें इस स्टोरी में थोड़ा सा पीछे जाना होगा। तेईस मार्च दो हज़ार तेईस का टाइम था। ये जो bai devi थी ये अचानक से कहीं पर गायब हो गई और इसका कुछ भी पता नहीं चल रहा था। लोग इसे बहुत ढूंढने की कोशिश कर रहे थे लेकिन कुछ भी पता नहीं चला। लेकिन अचानक इसके अब यहां पर बच्चे थे तो bai devi पता नहीं कहां से चार मार्च दो हज़ार चौबीस को अपने ससुराल आकर खड़ी हो गई। उसने कहा कि मेरे बच्चे मुझे दे दो, मैं अपने बच्चों के साथ कहीं और चली जाऊंगी। जब वो bai devi अपने ससुराल पहुंची तो उसे लोग ऐसे देखने लगे कि जैसे वो कोई क्रिमिनल हो, उसे वो खाने के लिए दौड़ रहे थे। और bai devi को अब यहां समझ आ चुका था कि कुछ ना कुछ अब गड़बड़ होने वाली है। वो वहां से तुरंत निकलने लगी, लेकिन उसके निकलने से पहले ही उसके ससुराल वालों ने उसे पकड़ लिया। गांव के लोग इकट्ठा हो गए। वहां गांव के लोग इकट्ठा होकर उसे बहुत बुरे तरीके से मारने लगे। उसे एक ऐसे चपेट लिया जैसे हम किसी बड़े जानवर को पकड़कर बंदी बनाते हैं या उसे मारने की कोशिश करते हैं, वैसे ही इसे पकड़ लिया गया, इसे मारने पीटने लगे, इसके कपड़े फाड़ दिए गए। उस वो अपने आप को बचाने की पूरी कोशिश कर रही थी, लेकिन bai devi यहां भीड़ की चपेट में आ चुकी थी और उसे अधमरा करके उन गांव वालों ने वहीं पर छोड़ दिया और सारे के सारे अपने घर चले गए। घर जाने के बाद वहीं पर एक उसी जगह से एक उसी गांव का आदमी जा रहा था, तो उसने उस bai devi की हालत देखी। उसने तुरंत पुलिस वालों को कॉल किया। पुलिस वालों को कॉल करके उसने कहा कि ऐसे ऐसे एक यहां पर औरत है, इसकी हालत अधमरी हो चुकी है, आप तुरंत यहां पर आइए। पुलिस वाले उस लड़की के पास, पुलिस वाले उस जगह पर उस औरत के पास पहुंचे। उन्होंने देखा कि इसकी सांसें चल रही हैं और ऐसे ही पुलिस वालों ने इसे वहीं के पास ही एक हॉस्पिटल में भर्ती करवाया। हॉस्पिटल में एडमिट करवाते ही डॉक्टर्स ने उन्हें जवाब दे दिया कि भाई ये औरत तो मर चुकी है। अब उसकी सांसें थम चुकी थी, वो इस दुनिया को छोड़कर जा चुकी थी। पुलिस वालों ने इसके परिवार वालों का पता लगाया, उसके ससुराल वालों को कॉल किया और उन्हें कहा कि आपकी बहू की हमें डेड बॉडी मिली है, आप यहां से, आप यहां से अपनी बहू को ले जाइए। लेकिन ससुराल वालों ने क्लियर कट कह दिया कि हमारा उससे कोई रिश्ता नहीं है, आप जो देखिए आप खुद देखिए कि आपने इसका क्या करना है। फिर परिवार वालों को कॉल किया, इसके जो माता पिता थे उन्होंने भी साफ कह दिया हमारी बेटी ये जरूर है लेकिन हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, आप खुद देखिए आपने क्या करना है। इधर ससुराल वाले भी जवाब दे चुके थे और माता पिता भी जवाब दे चुके थे। पुलिस वाले एकदम हैरान थे कि इसके पीछे की आखिरकार कहानी क्या है, क्यों दोनों परिवार इसको ले जाने से मना कर चुके हैं। अब यहां प्रोसीजर यह था कि पुलिस वालों को बहत्तर घंटे इसका वेट करना था कि कोई आएगा ले जाएगा, नहीं तो पुलिस वाले ही अपने जो उन वहां के रीति रिवाज थे उसके थ्रू वो उस औरत का, bai devi का अंतिम संस्कार कर देंगे। और हुआ भी ऐसा ही, बहत्तर घंटे तक कोई नहीं आया। पुलिस वालों ने रीति रिवाज के अनुसार उस bai devi का अंतिम संस्कार कर दिया। अब पूरा माजरा क्या था पुलिस वालों को यह समझना था। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि bai devi की वहीं के रहने वाले लक्ष्मण के साथ शादी हो चुकी थी, इसके दो बच्चे थे, जीवन इनका बहुत बढ़िया चल रहा था, किसी चीज की कोई कमी नहीं थी। अब यहां से थोड़ा सा हम और पीछे चलते हैं, यानी कि बात कर रहा हूं 6 मार्च 2022 की। इस दिन bai devi सुबह उठती है, उठने के बाद अपना फ्रेश वगैरह होना, नहाना धोना, ब्रेकफास्ट करना और अपने पति के लिए चाय वगैरह बनाकर, चाय नाश्ता बनाकर टिफिन पैक करके वो खेतों में जाती है अपने पति को चाय नाश्ता देने के लिए। और जैसे ही वो अपने उन खेतों में पहुंची, वहां पर जाकर देखा लक्ष्मण एकदम नीचे जमीन पर अधमरी हालत में लेटा हुआ है, उसके शरीर पर बहुत गहरे गहरे जख्म है, उसके हाथ से वो टिफिन छूट गया, वो एकदम चीखी चिल्लाई, वो बहुत परेशान हो चुकी थी, फूट फूट कर रो रही थी। जैसे ही वो चीखी चिल्लाई रोने लगी, आसपास के लोगों ने उसकी आवाजें सुनी, वो लोग वहां पर इकट्ठा हो चुके थे और वहीं पर इकट्ठा होते ही वहीं के एक बंदे ने वहीं की पुलिस को कॉल किया। पुलिस वाले वहां पर आए, ये case अब पुलिस वालों के पास जा चुका था। पुलिस वाले अब इसकी कार्रवाई शुरू करते हैं और वहीं से पूछताछ शुरू करते हैं कि आखिरकार ये माजरा क्या है, ये शख्स मरा कैसे। तो पुलिस वालों ने कहा कि यहां पर कोई एक्सीडेंट वगैरह इसका हुआ होगा, किसी गाड़ी से इसकी टक्कर हो गई होगी। लेकिन वहां के लोग बोले यहां पर गाड़ियों का आना जाना इस रोड पर है ही नहीं, यहां पर सिर्फ ट्रैक्टर आते जाते हैं, लेकिन ट्रैक्टर से अगर इसका एक्सीडेंट हुआ है तो इसकी ऐसी हालत हो ही नहीं सकती, ये तो कोई और ही माजरा लग रहा है। अब पुलिस वालों का ढंग क्या है वो आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है। जब पुलिस वाले अपनी इन्वेस्टिगेशन पर उतर कर आते हैं तो वो हर एक चीज को एक कर देते हैं और वो हर किसी को शक के दायरे में लेने लगते हैं, चाहे वो किसी और के परिवार वाले हों या फिर खुद के परिवार वाले क्यों ना हो। और यहां भी बिल्कुल ऐसा ही हुआ। पुलिस वालों ने पहले तो लक्ष्मण की डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। पोस्टमार्टम के लिए भेजने के बाद यहां इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई, हर एक चीज को खंगाला गया, वहां पर लोगों से पूछताछ भी करी गई। पूछताछ से भी पुलिस वालों को यहां कुछ हाथ नहीं लग रहा था। फिर पुलिस वालों ने अब लक्ष्मण की पत्नी पर भी शक करने लगे और दो तीन और लोग थे जिन पर पुलिस वाले शक कर रहे थे, यहां उनकी कॉल डिटेल्स निकलवाई गई। लक्ष्मण की पत्नी bai devi की भी कॉल डिटेल्स निकलवाई गई और कॉल डिटेल्स निकलवाते ही जो bai devi की लास्ट कॉलिंग थी उस पर भी अब पुलिस वालों को शक जा रहा था। और ऐसे ही इन्वेस्टिगेशन करते हुए जो सामने आया वो बिल्कुल सच था। जी हां, आप भी बिल्कुल सही सोच रहे हैं, वो शक सीधा सीधा bai devi पर आ चुका था और bai devi अब बहुत बुरे तरीके से फंस चुकी थी। पुलिस वालों को bai devi पर शक था और bai devi ने जो लास्ट कॉल उस घटना वाली रात को की थी उस बंदे पर शक था। उसका नाम था राम प्रसाद। पुलिस वाले इन दोनों को उठाते हैं और पुलिस स्टेशन लेकर जाते हैं। पुलिस स्टेशन ले जाते ही पुलिस वाले उनसे पूछताछ करते हैं, लेकिन इन दोनों ने बहुत ही इधर उधर की बातें की। ये दोनों इधर उधर की बातें ऐसे घुमा रहे थे जैसे कि इन्हें कुछ भी नहीं पता। लेकिन पुलिस वाले यहां अब इनकी कॉल डिटेल्स तो निकलवा ही चुके थे, लेकिन अब पुलिस वाले ये सोच रहे थे क्यों ना इनकी लोकेशन भी निकलवाई जाए कि वारदात वाले दिन आखिरकार ये दोनों थे कहां पर। पुलिस वालों के पास अब ये बहुत ही पुख्ता सबूत था। उन्होंने जब ये टाल मटोल कर रहे थे तो पुलिस वालों ने ये सबूत दिखाया, देखो तुम वारदात वाली रात को दोनों खेतों में क्या कर रहे थे और वो भी इतनी रात को। तब उन्होंने सच्चाई उगली कि हाँ हमने ही लक्ष्मण को मौत के घाट उतारा है। लेकिन पुलिस वालों ने पूछा क्यों, इसकी वजह क्या थी, क्यों तुमने आखिरकार लक्ष्मण को मौत के घाट उतार दिया। तब राम प्रसाद ने बताया कि मैं bai devi से बहुत प्यार करता हूं, मैं तब से इसे प्यार करता हूं जब से जब मैं 18-19 साल का था और हम दोनों अक्सर मिला करते थे, चाहे devi bai यहां अपने मायके होती थी या फिर ससुराल होती थी, हम कभी भी एक दूसरे से मिलना मिस नहीं करते थे। लेकिन जब से इसका पति लक्ष्मण हमारे बीच आया था तब से हमें मिलने में थोड़ी दिक्कतें हो रही थी और एक दिन हम दोनों एक कमरे में थे और लक्ष्मण ने हमें पकड़ लिया था और लक्ष्मण ने मुझे धमकी दी और वहां से जाने के लिए कहा और यह कहा और मेरे घर के आसपास तू आज के बाद कभी मत दिखना। तो यहां से इन्होंने यह फैसला किया कि लक्ष्मण को अपने रास्ते से हटाना होगा। हम उसके बाद 20 दिन एक दूसरे से नहीं मिले और वो 20 दिन हमारे लिए एकदम जहन्नुम जैसे थे। हमें बिल्कुल ऐसा ही लग रहा था कि जैसे हमारी जिंदगी अब नरक से बदतर हो चुकी है। तो इसीलिए हमने ये प्लान बनाया और इस लक्ष्मण को निपटाने का फैसला किया। तो ऐसे ही इन्होंने पूरी प्लानिंग बनाई। प्लानिंग के तहत 6 मार्च 2022, जी हां, मैं अभी तक ये आपको बैक स्टोरी सुना रहा था कि 2022 में इन्होंने क्या-क्या कारनामे रचे थे, अभी तो आगे की स्टोरी बाकी है। तो ऐसे ही 6 मार्च 2022 को यहां bai devi ने अपने उस यार, अपने उस लवर के साथ यानी कि राम प्रसाद के साथ प्लान बनाया था और 6 मार्च को उसने अपने पड़ोसी राम प्रसाद को अपने घर बुलाया। घर बुलाने के बाद यहां लक्ष्मण अपने घर पर था। bai devi ने राम प्रसाद को अपनी चुन्नी दे दी और राम प्रसाद ने लक्ष्मण का चुन्नी से गला दबा दिया। लेटकर वो लक्ष्मण लेटा हुआ था, उसके गले में एकदम से चुन्नी लपेटी और उसने गला खींचा और यहां जो bai devi थी वो अपने पति लक्ष्मण की छाती के ऊपर बैठ चुकी थी और जिसके कारण लक्ष्मण यहां कुछ भी नहीं कर पाया। अब यहां उसकी सांसें बंद हो चुकी थी। 6 मार्च 2022 की रात की यह बात थी। अब इन्हें यह था कि भाई अब हमें इसके ऊपर पर्दा कैसे डालना है, यानी कि लक्ष्मण की डेड बॉडी को ठिकाने कैसे लगाया जाए। तो ये अपने घर से करीब 1 किलोमीटर दूर राम प्रसाद लक्ष्मण की बॉडी को जैसे तैसे खेतों में लेकर गया। खेतों में ले जाने के बाद इन्होंने वहां बहुत तोड़ा ताड़ी की, फोड़ा फाड़ी की, पत्थरों से उसके लक्ष्मण के चेहरे पर बहुत बार वार किए, उसका उसका सिर कुचल दिया गया था, मुंह फेस जो था वो कुचल दिया गया। उसके बाद उसके थोड़ी बहुत और इंजरीज दी गई। इसके ये करने के लिए इनका यही मोटिव था कि इन ये सबको ऐसा ही लगे कि ये लक्ष्मण यहीं से कहीं जा रहा था, पीछे से गाड़ी ने धक्का दिया और इसका फेस या तो किसी पोल से या फिर नीचे जमीन पर टकराया और इसके फेस पर एकदम से इतनी गहरी चोट लगी और ये वहीं पर ही मर गया। इसके बाद ये दोनों ये कारनामा रच के अपने अपने घर चले गए थे और इसके बाद ये पुलिस वालों ने खुलासा कर दिया कि ऐसे ऐसे 6 मार्च 2022 को ये जो कत्ल हुआ था ये लक्ष्मण की पत्नी bai devi और इस bai devi के प्रेमी राम प्रसाद ने मिलकर किया था। इसके बाद इन दोनों को जेल के अंदर बंद कर दिया गया। ये थी 2022 तक की कहानी। अब जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि bai devi गुम हो चुकी थी, वो अपने ससुराल गई, उसके बाद उसके मारा पीटा, यहां डेड बॉडी मिल गई। ये कैसे हुआ? bai devi तो 2022 में जेल में बंद थी। अब यहां से ये कहानी शुरू होती है। bai devi को मार्च 2024 में ही बेल मिली थी। अब यहां bai devi मार्च 2024 में पैरोल पर जेल से बाहर आ चुकी थी। बाहर आने के बाद उसके दिमाग में बार बार यही लग रहा था कि मैं अपने बच्चों के बिना कैसे रहूंगी, मुझे अपने बच्चों के पास जाना है। लेकिन यहां जो उसके दो बच्चे थे वो भी अपनी माता से बहुत नफरत करने लगे थे क्योंकि उसने उनके पिता को जो मार दिया था। अब लेकिन यहां bai devi को तो इस चीज का पता नहीं था, वो उसे तो यही था अगर मेरे बच्चे मुझसे नफरत भी करते होंगे तो मैं उनकी मां हूं, उनके पास जाऊंगी, उन्हें समझाऊंगी और वो मान भी जाएंगे और वो मेरे साथ चलने के लिए तैयार हो जाएंगे, इसलिए मैं ससुराल जाऊंगी, अपने बच्चों को लूंगी और वहां से कहीं और चली जाऊंगी। bai devi यही सोचकर अपने ससुराल गई। उसके ससुराल वाले तो पहले ही उसे खाने के लिए तैयार बैठे थे, गांव वाले इकट्ठे हो चुके थे। और वहां जब भीड़ इकट्ठा हुई, bai devi को लगा कि यहां अब खतरा है, यहां कुछ भी हो सकता है, तो उसे निकलना चाहिए। वो वहां भीड़ से निकलने की भी कोशिश कर रही थी, लेकिन वो भीड़ की चपेट में आ गई। गांव वालों ने उसे खूब पीटा, खूब तोड़ा, उसके कपड़े तक फाड़ दिए, उसे वहीं पर ही अधमरी हालत में छोड़ दिया। और वहीं से एक बंदा गुजर रहा था, उसने पुलिस वालों को कहा कि ऐसे ऐसे यहां पर एक बॉडी पड़ी है। वो पुलिस वाले आए, लेकिन किसी भी bai devi के परिवार वालों ने, जो ससुराल वाले थे, जो अपना मायका था, किसी ने भी इसकी बॉडी को एक्सेप्ट नहीं किया। तो यहां bai devi को पुलिस वालों ने बहत्तर घंटे इंतजार किया कि कोई इसे लेने आएगा, लेकिन कोई नहीं आया। फिर पुलिस वालों ने ही रीति रिवाजों के साथ उसकी डेड बॉडी का अंतिम संस्कार कर दिया। तो यह थी पूरी कहानी bai devi मर्डर की और यहां लक्ष्मण मर्डर की। जो राम प्रसाद था वो तो जेल में ही बंद है। तो ये थी पूरी कहानी। क्या आपने पहले कभी इस कहानी को सुना था या नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और कमेंट सेक्शन में एक चीज और बताइएगा कि यहां गलत कौन था, bai devi ने क्या ठीक किया था या फिर bai devi के साथ उसके ससुराल वालों ने और गांव वालों ने ठीक किया। मुझे आपके कमेंट का बेसब्री से इंतजार रहता है, तो कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय जरूर दीजिएगा। और अगर आज आप night files podcast चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरी Instagram आईडी आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाइए जल्दी से Instagram आईडी को भी फॉलो कर लीजिए। खैर, पिछली वीडियो का शाउट आउट पूजा समल को, comment pick me to get a shout out in next video.
मिलते हैं ऐसी ही एक और चौंका देने वाली इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ।